Good morning, welcome to Sivana IAS Academy Chamba. Himachal Pradesh HP TET of JBT जो टेस्ट हुआ था उसके ENGLISH PORTION को डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। Let us सी कि क्या कितने क्वेश्चंस आपके सही रहे हुए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो स्पेलिंग थी डिसिपल की, और वो बी राइट आंसर है, D I S C I P L E. बत्तीस की परफॉर्म की स्पेलिंग पूछी हुई थी, perform P E R F O R M होता है, और डिसिप्लिन की spelling D I S C I P L I N E discipline होता है। ये तीन क्वेश्चंस आए थे आपको जो आए थे on the basis of spelling rules. इसके बिल्कुल बाद हम अगली चीज़ पे डिस्कस कर रहे हैं। She says to me I was unwell. जो चीज़ हमने ये मेंशन की हुई है क्योंकि ये एक डायरेक्ट स्पीच इनडायरेक्ट स्पीच को दिखाती है, तो से का टेल्स बनता है और जो पास्ट में है वो पास्ट में ही रहता है या पास्ट परफेक्ट में रिप्रेजेंट करता है वो। तो लिखा she said to me that she was unwell, she tells me that she was unwell, she tells me to, ऐसे लिखा हुआ she says to me that, she says to me that she was. अब देखिएगा सेज टू का टेल्स बनता है, पहली कहानी तो ये है, इसलिए इसका बी आंसर होगा। I was unwell, she was unwell, ऐसे लिखा जाएगा इसको। नेक्स्ट हमारे पास है he told me that he sorry I he said to me I have a friend in Shimla. It is because of reason कि से टू का जो है आस्क, सॉरी सेड टू का आस्क भी बनता है और सेड टू का टोल्ड भी बनता है, पर यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है तो ये आस्क नहीं होगा, तो इसलिए answer A, he told me that he had a friend in Shimla is the right answer. क्योंकि जो, अ, परफेक्ट में होता है, प्रेजेंट परफेक्ट में, वो पास्ट में जाता है, प्रेजेंट पास्ट में जाता है, पास्ट का पास्ट परफेक्ट होता है और पास्ट परफेक्ट सेम ही रहता है। नेक्स्ट हमारे पास है question number 36 and 37। 36 जो कि लिखा हुआ है यहाँ पे कॉप और इसका सिनोनिम बताना था। कॉप का सिनोनिम होता है मैनेज करना, और इनेट एक ऐसी चीज़ होती है जो बचपन से ही किसी इंसान के अंदर गिफ्ट की तरह काम करती है। नॉलेज, इंफॉर्मेशन बचपन से ही, माने उसको पैदा होने के बाद लर्निंग करने की ज़रूरत खास नहीं पड़ती है, वो पहले से ही पैदा जो होता है वो लर्न होता है। तो लर्न नहीं होगा, इसका आंसर इनबॉर्न होगा। We dash serve our parents, we dash serve our parents, we ought to.
We ought to serve our parents. Ought to जो है वो एक लॉजिक के लिए यूज होता है जो मेनली रिप्रेजेंट करता है कंपल्शन को फॉर्मल चीज के रूप में। फॉर्मली जो रिप्रेजेंट करता है वो आउट टू होता है। We, we ought to serve our parents ऐसे आना चाहिए था। I can not go there, B is right answer. May not possibility को रिप्रेजेंट करता है, कैन नॉट कैपेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है, शुड ऑब्लिगेशंस को वहाँ नहीं आएँगे हम लोग। I can not go there. Five rupees, five rupees dash an, क्योंकि आपके पास एक सेंस होनी चाहिए कि जो एन का यूज़ होता है वो सिंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए होता है, सिंगल को। जब एन यहाँ पे लिखा हुआ है तो ए हो चाहे एन हो वो एक के लिए यूज़ होता है, इसलिए इज आएगा। क्योंकि फाइव रुपीज़ जो है, फाइव रुपीज़ कार्डिनल थॉट है, माने एक दो तीन चार पाँच नंबर्स जो होते हैं इन्हें कार्डिनल कहते हैं। फाइव रुपी एक कार्डिनल है और कार्डिनल के साथ में हमेशा इज का यूज़ होता है, आर का यूज़ नहीं होता। तो five rupee is an expensive price for this, this pen. Two and two dash four, क्योंकि यहाँ पे एंड का यूज हुआ है, एंड एक कंजक्शन है, एंड जो है वो एक कंजक्शन है। कंजक्शन बोले तो दो चीज़ों को जोड़ने वाला। जब एंड का यूज हुआ है तो ये प्लूरल बन गए और प्लूरल के साथ में एस या ई एस का यूज नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे मेक आएगा, ना कि मेक्स आएगा। फोर्टी वन भी है। नेक्स्ट हमारे पास है money makes the dash go, ये इडियम थी एक, money makes the dash go. Answer था money makes the mare go. पुराने ज़माने में जो था ये, ये बात को रिप्रेजेंट करता है कि कोई चीज़ जो नहीं होती है या नहीं चलती है, पैसे दे के देखो अपने आप होगी। वो लोग जो आपके लिए काम नहीं करते हैं, पैसा दे के वो चल पड़ता है। तो money makes the mare go, ये इडियम बनी पुराने ज़माने में घोड़ियों को लेके कि भाई काम करवाते समय, काम करते समय जब थक जाती हैं तो पैसा माने उनको कुछ फीड करना, कुछ भी चीज़ होना, उससे वो काम को करेंगे। तो मनी मेक्स द डैश को रिप्रेजेंट करता है कि कोई भी चीज़ जो काम अड़ा होता है पैसे से काम वो हो जाता है। कैपिटल लेटर्स के जो वर्ड्स हैं उनके ऑपोजिट एंटोनियम बताने थे। वर्च्यू का एंटोनियम होता है वाइस, होम का होता है, सॉरी होप का होता है डिसअपेयर, होप का डिसअपेयर। ये फोर्टी फिफ्थ हमारे पास था। डैश गॉड ब्लेस यू, ये तो इस तरह के क्वेश्चंस थे कि माने ये तो कोई, अ, अंधा इंसान, गूंगा बहरा इंसान भी ऐसे क्वेश्चन कर सकता था। May God bless you, may represent करता है पॉसिबिलिटी को, मे ब्लेसिंग को, पॉसिबिलिटी को।
नेक्स्ट हमारे पास है dash you speak for two hour at a stretch. Capacity को दिखा रहा है, क्या तुम बोल सकते हो, कैपेसिटी है तुम्हारी। कैपेबिलिटी और कैपेसिटी को दिखाने के लिए कैन का यूज होता है। जो चीज़ बहुत ही ऑब्लाइज होती है, फॉलो करनी होती है, कंपल्सरी होती है, वहाँ मस्ट का यूज होता है शुड की जगह। So we must obey the constitution, ऐसे आना चाहिए था। Where there is a will there is a way. ये तो ऐसी चीज़ें थी कि अगर आपने ये आंसर्स नहीं किए हैं, एक कई बार सुन रखा होगा आप लोगों ने, ये आसान चीज़ें हैं ये। Where there is will there is a way. God helps those who help themselves, क्योंकि हु जो है वो रिप्रेजेंट, हु एक रिलेटिव वर्ब है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है दोज को, और दोज होते हैं प्लूरल, और अगर ये प्लूरल है तो प्लूरल के साथ में एस ई एस का यूज नहीं आना चाहिए था, इसलिए यहाँ पे हेल्प आएगा। नेक्स्ट हमारे पास है he reads a book. Present indefinite है, एक्टिव पैसिव वॉइस है। प्रेजेंट इंडेफिनेट प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस को जाता है तो अ बुक इज आया, continuous is read by him, verb की थर्ड फॉर्म का यूज होता है पैसिव वॉइस में। I will invite him to tea, he will be invited, क्योंकि विल जो है वो, अ, फ्यूचर इंडेफिनेट है और विल बी जो है फ्यूचर कॉन्टिन्यूस है। He will be invited to tea by me. 51 is the right answer. Run fast dash you, uh, should miss the train. हमने हजारों बार ये क्वेश्चंस किए हैं और हजारों बार ये कहा हुआ है कि जब भी ये रूल्स पढ़े हैं प्रॉपर, कि जब भी कोई चीज़ का जिक्र होता है कि, uh, रन फास्ट डैश शुड, तो शुड के साथ में हमेशा लेस्ट का यूज होता है, एल ई एस टी, हमेशा लेस्ट, लेस्ट माने otherwise. You are dash a writer and dash dash dash. तो कहानी क्या है, पहली कहानी है कि यू और ऑप्शन दिए आपको, तो लिखा हुआ है you are both a writer and a teacher. Option number B was the right answer. He is dash wisest, क्योंकि जब भी सुपरलेटिव वर्ब का यूज होता है, सुपरलेटिव एडजेक्टिव का यूज होता है, सुपरलेटिव को दिखाने के लिए हमेशा द का यूज होता है। और बॉय इन डैश क्लास और क्लास को रिप्रेजेंट करने के लिए भी द का यूज होता है। It took me dash hour, hour है, ये प्रोनाउंसिएशन आ है, ए की साउंड आ रही है, इसलिए यहाँ पे एन का यूज होगा। नेक्स्ट हमारे पास है नीग्रो की फुल फॉर्म, नीग्रो की, अ, जो है वो प्लूरल क्या होता है, तो नीग्रोज होता है, ई एस लगता है, नीग्रोज दिस। एपॉच की E P O C H S, epochs, S, सिर्फ एस का यूज होता है।
I am busy dash from dawn to dusk, सुबह से शाम से, हिंदी के लिए से रिप्रेजेंट करता है फ्रॉम को, तो I am busy from dawn to dusk. He jumped dash the well, preposition है इनटू। मूवमेंट को दिखाने के लिए हमेशा कंपाउंड प्रपोजिशन का यूज होता है जो दो मिलके बनती हैं, into. I have lived here dash many years, for, क्योंकि यहाँ पे इनडेफिनेट टाइम का यूज हुआ है, डेफिनेट टाइम नहीं है, तो यहाँ पे I have lived here dash many days ऐसे आएगा। Thank you very much for joining us. आप अंडरस्टैंड करें कि इसके बिल्कुल बाद साइकोलॉजी, हिंदी, जीके, साइकोलॉजी, हिंदी और जीके की वीडियोस पोस्ट कर दी जाएंगी। आप फटाफट से लाइव सेशन या फिर इस पर्टिकुलर वीडियो को जो है लाइक करें। अ, इसके साथ मैं एक अनाउंसमेंट करूं मैं कि इलेक्ट्रीशियन, एसएसए और जेई इलेक्ट्रिकल के लिए टेक्निकल क्लासेस जो हैं वो चल रही हैं। आ, कोई आपका फ्रेंड है या अदर कोई भी इंस्टीट्यूशंस के कोई स्टूडेंट हैं जो आना चाहते हैं तो आप उनको इंतला कर सकते हैं। Sivana IAS academy Chamba 10 से 4 बजे तक एसएसए, लाइनमैन और इलेक्ट्रीशियन का बैच चला रही है। Thank you very much for joining us.